और गोरखपुर से योगियादित्ननाथ के चुनाव लड़ने की घोशना के बाद अखिलेश यादफ के भी विधानसवा चुनाव लड़ने की बात सामने आ रही है अब ऐसे में मैनपुरी स्थीट से विधानसवा चुनाव लड़ने की बात कही जा रही है अखिलेश याद बिदान्सावा चुनाव लड़ने का बन बना रहे हैं और अखलेश यादव जो है पहली बार विदान्सावा चुनावा लड़ने के सांसत हैं हम बेनपूरी की जनता से जालेंगे कि अखलेश यादव को लेकर क्या राय है उनकी और जानते हमारे साथ कुछ अताता अलब लड़ते हैं, तो रिकार्ट मतों से यहां से जीते हैं उत्तर पजेस में कोई प्रत्यासि यहां नहीं जीते गा, इतने पहमद से जीते हैं, इतने सबसे बड़े बोट लेके, और यहां से जीते हैं अग्लेज वही जिन्द बात। जो बोटर है वो बताएंगे अखलेश यादब जी में पूरी से चुनाव लड़ेंगे अलाकि पहली बार बिधान सभा कर चुनाव लड़ रहे हैं उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे मैं यह कहना चाहता हूं माननिये नेता जी और अखलेश भाईया की जिनम भूमी और करम भूमी में पूरी और अटावा जिला है और अखलेश भाईया अगर यहां से चुनाव लड़ते हैं तो इनकी बढ़िया जीत होगी और बहुत बाहमत से जीत होगी मैं यहीं चाहता हूँ भाईया यहां से जरू चिनाव लड़ें और पूरे उत्तर पेज़ पूरे हिंदुस्तान में वो जीत दर्ज करेंगे जो आने वाले इत्यास देखेगा अखलेश यादब ब्लेश चाना जीते हैं तो हमारे साथ और एक भाई वोजूत है अखलेश यादब ज़ीत ज़ते हैं तो क्या प्रिक लिया रहेगी किसा रुजार रहेगा लोगों के अच्छा मद्दान होगा अच्छा बेवार किसानों के जन पर यह अगले ज़या नेता जी है समान जबाजी पार्टी को लोग पर यह नेता जी मानते है मैंने अच्छा मैं रहेगे कटस में सेति हैं अज्ए यह मैं खचाल है